दोस्तों BHU के फ्री कोचिंग का फॉर्म आ गया है। आईएएस, आईपीएस और स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन में ऑफिसर बनने का है मौका। सुनहरा अवसर है, सुनहरा मौका है कि BHU जैसी अच्छी संस्था से फ्री कोचिंग आपको करवाई जाएगी और वहां से आप फ्री कोचिंग करके आईएएस और आईपीएस बन सकते हैं। और एसएससी हो या स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन हो, सारे कॉम्पिटिशन चुटकियों में आपसे निकलने वाला है। तो दोस्तों चलिए कमर कस लीजिए और आपको बताता हूं कि कैसे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट को सबसे पहले दर्शन देता हूं, कैसे अप्लाई करना है, कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्राइटेरिया है, पूरी कंप्लीट जानकारी। तो ऑफिशियल वेबसाइट bhuonline.in पे आएंगे तो सबसे ऊपर यही नोटिस पाएंगे, apply for the civil services coaching session 2023 से 24। ये कोरिजेंडम भी आ गया है, इसको भी मैं बताऊंगा कोरिजेंडम क्या होता है। कोरिजेंडम वो होता है कि पहले नोटिस आई, उस नोटिस में थोड़ा सा कुछ बदलाव हुए हैं, उस बदलाव में क्या बदलाव हुए हैं वो आपको कोरिजेंडम में मिलेगा। यानी कोरिजेंडम मतलब बदलाव। तो बदलाव क्या हुए हैं doctor Ambedkar centre for of excellence में, ये मैं बताऊंगा। उससे पहले डीएसी का नोटिस देख लेते हैं, उसके बाद एप्लीकेशन वगैरह सब चीज़। देखिए अप्लाई करने के लिए यहाँ BHU ने साफ-साफ कोचिंग फॉर सिविल सर्विस के लिए पोर्टल बना रखा है। इस पोर्टल पे सबसे पहले आपको क्या रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या-क्या आपके लिए ज़रूरी है, ईमेल आईडी होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए, स्कैन्ड फोटो ऑफ कैंडिडेट्स, आपका अपना फोटो और सिग्नेचर ये होना चाहिए। गाइडलाइंस देखना है तो क्लिक करेंगे तो आपको इस पे गाइडलाइंस भी मिल जाएगा, स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर कि कैसे आपको अप्लाई करना है। मोटा मोटी जान लीजिए, पहले रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन ये देख लीजिए, रजिस्ट्रेशन करने के बाद फिर आप होम पे जाएंगे, फिर साइन इन करेंगे, ठीक है। फिर साइन इन करेंगे तो ईमेल आईडी और पासवर्ड से आप साइन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा आपका प्रोसीजर फॉर्म अप्लाई करने का। नोटिस दिखा देता हूं, नोटिस का दर्शन करवा देता हूं। ये रहा DAC BHU admission 2023, guidelines for admission to the coaching for civil services, state civil services under auspicious of Dr. Ambedkar Foundation and Ministry of Social Justice and Empowerment, Government of India. Scheduled caste and OBC candidate, किसी भी जाति किसी धर्म के ओबीसी होंगे, एससी होंगे, वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी में बहुत सारे जातियां हैं, बहुत सारे धर्म के भी लोग हैं, सभी अप्लाई कर सकते हैं। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, पारसी, जोरोस्ट्रियन, जितने भी देश में धर्म होते हैं सब में और अदर बैकवर्ड कास्ट है, सब लोग अप्लाई कर सकते हैं। सबसे मेन जो क्राइटेरिया है इसमें 8 लाख से कम इनकम होना चाहिए। आपको इनकम सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा, जाति प्रमाण पत्र बनवाना पड़ेगा। सीटें 100 हैं, मैक्सिमम सीटें ओबीसी के 50 हो सकती हैं और 50 परसेंट एस तो एनी how रहना है, लेकिन इसमें 70 परसेंट भी हो सकता है। एक साल आपको कोर्स करवाई जाएगी, बिल्कुल फ्री कोचिंग है। ये स्कीम है इस schedule caste and OBC students के लिए। बहुत सारा क्राइटेरिया है, इसमें ना जाके आपको मोटा मोटी बता देता हूँ कि एप्लीकेशन फ़ी दो सौ रुपया लगेगा। लास्ट डेट है पंद्रह नवंबर, आपका टेंटेटिव टेस्ट भी आ गया है पच्चीस नवंबर को। क्या क्या टेस्ट में सिलेबस पूछे जाएंगे, तीन सौ मार्क्स का टेस्ट होगा, एक mark will be deducted for incorrect answer, ठीक है। और सौ क्वेश्चंस होंगे, हर एक क्वेश्चन तीन मार्क के होंगे और एक मार्क एक गलती से कट जाएंगे। सिलेबस दे रखा है general study, reasoning, English, Hindi, reservation criteria दे रखा है, परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग एटसेट्रा, ये सब दे रखा है। पेमेंट ये उतना ज़रूरी नहीं है, आपके पास आधार कार्ड ज़रूर होना चाहिए। देखिए आधार कार्ड और आधार कार्ड आप आपके बैंक अकाउंट से लिंक भी होना चाहिए। Self attested income certificate, caste certificate, marksheet certificate tenth onwards, photograph of applicants. देखिए इसमें क्राइटेरिया दिया था कि बीए में ग्रेजुएशन में 50 परसेंट होना चाहिए, लेकिन कोरिजेंडम में इसी का बदलाव हुआ है। ये बदलाव हुआ है कि आपका 50 परसेंट इंटरमीडिएट में चाहिए और ग्रेजुएशन में सिर्फ पास मार्क्स चाहिए। बट जो नोटिफिकेशन था इसमें ग्रेजुएशन में 50 परसेंट था, तो इसको इन्होंने सुधारा है। 50 परसेंट सिर्फ इंटर में होना चाहिए और ग्रेजुएशन में जस्ट पास होना चाहिए, चाहे 40 परसेंट हो 45 परसेंट हो, डजेंट मैटर, आप ग्रेजुएट पास होना चाहिए, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये असिस्टेंट रजिस्ट्रार आर के निगम साहब का ये नोटिस आया है कि स्टूडेंट जो डॉक्यूमेंट अपलोड करना है उसको स्किप भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है अपलोड करना है, बट जब काउंसलिंग होगा तब आपको हार्ड कॉपी वहाँ पे प्रोड्यूस करनी होगी। तो ये छूट है कि ऑनलाइन अगर आप अपलोड नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं, आपको जब काउंसलिंग होगा तब जाके आपको अपडेट करना है। ये 6 नवंबर की नोटिस बनी है और रात को पब्लिश की गई है। एज का क्राइटेरिया मैक्सिमम 35 साल है, एक एक दो हज़ार चौबीस को कैलकुलेट करेंगे तो 35 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और 21 से कम नहीं होना चाहिए। तो 21 से 35 साल का एज का क्राइटेरिया है। ये पूरा नोटिफिकेशन आप पढ़ सकते हैं, मोटा मोटी मैंने बताने की कोशिश की है एप्लीकेशन से लेके हर चीज़ के बारे में। यहाँ पे आप क्लिक here to apply कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसी यूजफुल वीडियो आपको हमेशा TBIT चैनल से मिलती रहेगी। आगे सपोर्ट कीजिएगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ज़रूरतमंद बच्चों के पास ये पहुंचे और वो आईएएस आईपीएस बन के देश की सेवा करें।